Hello friends, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में Crap2315 तो आज मैं यूज़ करने वाली हूँ बेकार पड़े-based blouse species का तो किसी भी तरीकी का कपड़ा आप यूज़ कर सकते हैं और तो बहुत ही प्यारे-प्यारे आपको डिजाइन बताने वाली हूँ जो बहुत जल्दी बन जाते हैं और उन्हें आप आगे सेल करके पैसे भी कमा सकते तो बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बताने वाली हूँ आई होप आपको दोनों ही आइडियास पसंद आएंगे तो चलिए बिना डिले कि हम आज की वीडियो को शिरू करते हैं तो किसी ने रिक्वेस्ट किया था बहुत ही इजी तरीके से सिंपल सा बैक सिखा दीजिए तो देखे 11 इंच इंटू 22 इंच का मैंने कपड़ा लिया है कोई भी कपड़ा आपके पास बचाओ चोटा सा पीसा आप ले सकते हैं बीच में राइस बैग नीचे कोई भी लाइ है फिर टॉप स्टिच लगाना है फिर इसे दूसरी तरफ को रखना है सिलाई लगा के टॉप स्टिच लगा लेना है तो हमारी जिप देखे इंसर्ट हो गई अब हमें क्या करना है स्ट्राप बनानी है 18 इंच इंटू 3 इंच के मैंने दो पीसिस लिए हैं बीच में आपको सिलाई लगा के दोनों स्ट्राप को रेडी कर लेना है फिर यहां से आपको निशान लगाना है देखे टू इंच पे दोनों तरफ से और इसी निशान पे स्ट्राप को रखना है और सिलाई लगा लेनी है तो स्ट्राप को इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद स्ट्राप क के लिए लेते हैं तो राइस बैक डालके देखें मैंने दोनों कुल्टिट पीस रेडी किये हुए है 7 इंच इंटू 5 इंच अब इसके उपर मैं लगाने वाले हैं चुटी-चुटी पॉकेट्स तो पॉकेट्स के लिए देखें कपड़ा लिया है यह मैंने लिए 6 इंच और ऐसे लिए 5 इंच अब उपर की तरफ से इसे फोल्ड करना है और फोल्ड करते वे सिलाई लगा लेनी है अब इसे हम रखेंगे यह जो हमने साइड बनाई है इसके उपर और सिलाई लगा लेंगे तो दोनों पे हम इसी तरीके से रखते वे देखें मैंने पॉकेट्स को लगा लेनी है यहाँ पे भी और यहाँ पे भी तो देखे मैंने सिलाई लगा ली अब हमें अंदर की तरह पॉकेट्स बनाने है जिप वाली साइड तो देखे इस तरीके से खपड़ा लिया है कि यहाँ पे आपका बराबर आए और नीचे की तरफ से आपको फोल्ड कर ले लगा लेना है और चारो तरफ सिलाई लगा लेनी है तो हमारी पॉकेट बनके बिलकुल डेडी हो चुकिया आप चाहे तो इसी तरीकी की पॉकेट दूसरी तरफ भी लगा सकते है उसके बाद जिप लेनी है जिप की सीधी तरफ अंदर की तरफ रखते वे सिलाई लगानी ह और फिर उसके बाद پलटते वे top stitch लगा लेना है अब जिप का दूसरा Apaise, यहांसे हम निकाल लएंगे देखिए इस तरीके से और इसे बिल्कुल सीधा देखिए इसी तरीके से पलटते वे दूसरी तरफ लख देंगे और इसलाई लगा लेंगे उसके बाद इसे भी हम दूसरी तरफ को परट लेंगे और बैठने वाली सिलाई लगा लेंगे उसके बाद हमें इसमें रनर को इंसर्ट करना है तो यहां से हम देखिए रनर को इंसर्ट कर लेंगे और एक्स्ट्र जिप को कट कर लेंगे अब इसे अंदर की तरफ को फोल्ड कर लीजिए अब हमें क्या करना है देखिए ये जिप का सेंटर और इसके सेंटर पॉइंट पे निशान लगाना है दोनों पॉइंट्स को आपस में मिलाना है और पहले आपको सिरफ उपर की तरफ से लाई लगानी है अगर आप इस तरीके से सिलाई लगाएंगे तो ये आपका easily जॉइन होजाता है तो पहले सिरफ यहाँ उपर की तरफ सिलाई लगाएए यहाँ पर यहाँ से लेकर एक corner से लेकर दूसरे corner तक तो देखिए सिलाई लगा ली मैंने अब आप साइडों वाली सिलाई लगाईए तो आपको बहुत इजी हो जाएगा करने में और यह आपका बिलकुल भी टेडा या तिर्चा नहीं होगा यह देखिए तो दोनों तरफ हम इस पे अब हम कर लेते हैं इसे सीधा और मैं आपको दिखाती हूँ इसकी फाइनल लुक तो देखिए इस तरीके से आई इसकी फाइनल लुक और कितना प्यारा हमारा यह डिजाइन लग रहा है और कितना इजी था इसे बनाना मैंने आगे की तरफ एक जिपर पॉकेट बनाई है आप चाहें तो सेम ऐसे ही पीछे की तरफ भी पॉकेट बना सकते हैं और यह बहुत ही सिंपल और इजी सा डिजाइन है और इस तरीके का डिजाइन मार्किट में इजली सेल भी हो जाता है तो अगर आप बैक्स वगरा बना के आगे सेल करते हैं तो इस तरीके से सिंपल और इजी तरीके से बनाएंगे और इसमें वेस्टेज भी बहुत कम है कपड़ा आपका बिल्कुल भी कहीं से भी साइट से वेस्ट नहीं होता तो आपका इसमें मार्जन काफी अच्छा मिलेगा आपको तो आप इस तरीके से देखें बैक्स बना के सेल कर सकते हैं या अपने लिए बना सकते हैं देखें कपड़े के छोटे से पीस से बनाएं इसमें ज़्यादा कपड़ा भी नहीं लगता और बनाने में भी आसान है और देखने में भी देखिए बहुत ही प्यारा लगता है तो छोटा सा क्यूट सा बैग हमारा बनके रेडी हो चुका है तो चलिए अब बढ़ते हैं आइडिया नंबर टू की तरफ तो आइडिया नंबर टू के लिए भी मैं चोटा सा कपड़ा निचे सेम वैसी, बीच में राई्स बैग नीचे लाएने उसके बाद पिनप कर लेना है और आपको सिलाई लगा लेनी है पिनप जरूर कर लीज़ेगा, सिलाई लगाने में फिनिशिंग आती है उसके बाद फोल्ड करना है उपर की तरफ से देखे इस तरीके से हलकी सी से शेप देनी है और इसी शेप में हम इसके कटिंग कर लेंगे हलकी सी नीचे और फिर उपर राउंड और ऐसे ही दूसरी तरफ से भी कर लेंगे तो हलकी सी shape दे देंगे तो इस तरीके से देखे आपको दिखाई देगा अब इसके center point पर हम यहाँ पर निशान लगा लेते हैं और यहाँ पर हमें पहले velcro लगा लेनी है एक तरफ तो यह मैंने ले लिए velcro और velcro का एक piece हम यहाँ पर attach कर लेंगे एक side में रख देते हैं बाद में बताऊंगे आपको कहा attach करना है तो उपर से half inch का distance छोड़ते वे one fourth inch का आपको यहाँ पे इसे attach कर लेना है फिर लेनी है plastic वाली transparent sheet ये मैंने लिए 5.5 inch और इसकी लंबाई मैंने लिए 4 inch इसे हमें उपर की तरफ से piping से finish करना है तो लंबाई में यहाँ पे सिलाई लगा लीजिए उसके बाद दूसरी तरफ को पलटते वे top stitch लगा लीजिए तो ये देखिए हमारा ये ready हो गया आप हमें zip लेनी है zip रखनी है इस तरीके से उपर ये finish वाला plastic रखना है और सिलाई लगा लेनी है तो ये हमारी सिलाई लगा ली extra cut कर लिया अब piping के एक और पीस हमें zip के उपर की तरफ लगाना है सिलाई लगानी है पलटते वे piping की तरह इसे finish कर लेना है तो देखिए ये हमारा बिल्कुल ready हो गया है तो चलिए pocket को attach कर लेते हैं अपने इसके साथ तो जहां वेल्कुल लगाई है उसके opposite side मैंने इसे रख दिया और चारो तरफ सिलाई लगा के attach कर लीजिए center point और उसके बाद यहां center point से मिलाते वे चारो तरफ सिलाई लगा लेंगे तो देखिए मैंने attach कर लिया उसके बाद हमें एक और pocket बनानी है 8 inch into 5.5 inch का मैंने कपड़ा लिया है उपर की तरफ से fold करना है और इस पे सिलाई लगा लेनी है सिलाई लगाने के बाद यहां पे हम elastic डालेंगे elastic आपको लेनी है इसके बराबर और यहां पे हम elastic को safety pin की मदद से insert कर लेंगे तो यह pocket काफी अच्छी white बनती है और इसमें आपका काफी अच्छे से समान आ जाता है इसलिए हम इस तरीके से इसे elastic वाली बना रहे हैं तो दोनों तरफ मैंने pins लगा ली ताकि elastic अंदर की तरफ न जाए अब attach कैसे करना है यहां पे रखना है देखिए और मैं आपको pin up करके दिखा देती हूँ वैसे ही आपको इस पे सिलाई लगानी है पहले दोनों साइड से मैंने इसे अच्छे से pin up कर लिया और उसके बाद यहां नीचे की तरफ जितना भी कपड़ा बचेगा उसे हम plates डाल के इसमें adjust कर लेंगे तो इस तरीके की pocket काफी अच्छी होती है और उसमें काफी अच्छे से आपका समान बगएर आ जाता है तो देखिए इस तरीके से fold करेंगे और fold करते वे हम इस पे पूरे पे देखिए इस तरीके से plates डालेंगे च्छोटी च्छोटी यह हमने डाल ली एक यहाँ पे side में च्छोटी सी और आ जाएगी इसे भी pin up कर लेते बस अब आपको इसके चारो तरफ सिलाई लगानी है और उसके बाद जितना भी extra होगा उसे आपको cut कर लेना है तो देखिए हमारा हो गया ready अब हम इस पे लगाते हैं side में piping तो piping के लिए देखिए bias में मैंने पटी ली है और आपको क्या करना है यहाँ से एक तरफ से इसे लगाना शुरू करना है और गोल गुमाते वे पूरे पे सिलाई लगा लेनी है सिलाई लगाने के बाद इसे आपको दूसरी तरफ को पलट लेना है यह देखिए इस तरीके से दूसरी तरफ को हम इसे पलट लेंगे और पलटते वे हमारे piping जैसी बन जाएगी और हम इसे पूरा round में finish कर लेंगे यह देखिए तो दीखे, पूरा round में finish कर लिया, अब 2 minute इसे side पे रखते हैं, एक कपड़े का piece लेना है चोटा सा, ये मैंने लिया है 3 inch और लंबाई है 3 inch और यहां से देखिए एक तरफ से इसे दो तरफ से फिनिश कर लिया उसके बाद हम इसे सीधा कर लेंगे तो कोई भी पेचकस वगएरा किसी भी चीज से सीधा कर लीजिए तो चोटी से स्ट्रिप रेडी हो गई हमारे पास अब जहां से सीधा किया था उसे अंदर की तरफ को फोल्ड करते वे उसे भी सिलाई से आप फिनिश कर लीजिए उसके बाद वेल्क्रो का जो दूसरा पीस था वो लेना है आपको पहले हम इसे अटैच कर लेते हैं यहाँ पे रखेंगे और सिलाई से अटैच कर लेंगे उसके बाद वेल्क्रो का जो दूसरा पीस था वो हमें यहाँ पे अटैच करना है तो यह हमारा attach हो गया और यह हमारा cute सा pouch बनके देखे बिलकुल ready हो चुका है तो आप इस pouch का multi use कर सकते हैं वैसे मैं इसका use करने वाली charger वगेरा carry करने के लिए तो देखे इस तरीके से हमारा charger आ गया और उपर की तरफ हमारी wire आ जाएगी आप चाहें तो इसमें make-up का समान भी रख सकते हैं क्योंकि नीचे वाली pocket काफी अच्छी white pocket है उसमें अपनी bangles वगेरा उपर चोटा मोटा make-up का समान रखके भी इसे use कर सकते हैं तो चोटा सा pouch है जिसे आप multi purpose use कर सकते हैं इस तरीके के pouch बना के आप market में sale भी कर सकते हैं क्योंकि छोटे-छोटे pouch है कपड़ा भी कम लगता है आपका खर्चा भी कम आएगा और ये easily आपके sale भी हो जाएंगे तो ये थे कुछ छोटे-छोटे ideas तो I hope आपको दोनों ही bag अच्छे लगी होंगे प्लीज कमेंट जरूर कीजेगा कि आपको वीडियो कैसी लगी जल्दी मिलते हैं नई वीडियो के साथ थैंक यू